पाठ सत्रह, Computer abhyas prashn. पहला है, सही विकल्प छांट कर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। का एक किलोबाइट बराबर होता है, कितने के बराबर होता है? एक हजार चौबीस बाइट के बराबर होता है। खा कौन सा आउटपुट डिवाइस है? कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर, स्कैनर। तो इसमें में से मॉनिटर जो है वो आपका आउटपुट डिवाइस है। एक बाइट बराबर होता है आठ बिट, चार बिट, एक मेगाबाइट, एक टेराबाइट के। तो एक बाइट बराबर होता है बच्चों आठ बिट के। दो भरिए। का सीपीयू कंप्यूटर का डैश होता है। सीपीयू कंप्यूटर का क्या होता है? देखिए यहाँ पे दिया हुआ है तो हम भरेंगे मस्तिष्क होता है। यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं, हमें उसी में से भरना है। कंप्यूटर निर्देश लेने के लिए डैश यंत्र का प्रयोग करता है। तो निर्देश लेने के लिए इनपुट यंत्र का प्रयोग करता है। किसका प्रयोग करता है? इनपुट का। अगला है डेस्कटॉप कंप्यूटर डैश पर रखकर प्रयोग किया जाता है। तो किस पर रखकर प्रयोग किया जाता है? मेज पर रखकर प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में सही के आगे सही तथा गलत के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। का प्रिंटर कंप्यूटर का इनपुट यंत्र है, तो ये कथन बिल्कुल गलत है बच्चों, आउटपुट है ये। खा विभिन्न प्रोग्राम कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, बिल्कुल सही है बच्चों। माउस कंप्यूटर का इनपुट यंत्र है, ये कथन भी बिल्कुल सही है बच्चों। कंप्यूटर के वे भाग जिन्हें हम हाथों से छू सकते हैं हार्डवेयर कहलाते हैं, तो ये भी कथन बिल्कुल सही है बच्चों। नेक्स्ट देखिए, खंड का के अधूरे वाक्यों को खंड ख की सहायता से मिलान करिए। क्या कह रहा है? कार्य करने वाले अनेक भागों के समूह को, कार्य करने वाले अनेक भागों के समूह को हम क्या कहते हैं? सिस्टम कहते हैं। पॉम टॉप कंप्यूटर कार्य करता है, तो पॉम टॉप कंप्यूटर किससे कार्य करता है? बैटरी से। पहले बच्चों मोबाइल नहीं था तो पॉम टॉप कंप्यूटर ही था, उसी को एडवांस करते करते मोबाइल बना है। मिनी कंप्यूटर तेज कार्य करता है किससे? माइक्रो कंप्यूटर से। तो मिनी कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर से तेज काम करता है। कंप्यूटर निर्देशों का क्रियान्वयन करता है। क्या करता है? निर्देशों का क्रियान्वयन करता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। का कंप्यूटर का चित्र बनाकर उसके विभिन्न भागों के नाम लिखिए। देखिए बच्चों, इस तरह से आपको एक चित्र बना लेना है, उसमें मॉनिटर, सीपीयू, कीबोर्ड और माउस को दर्शाते हुए आप इस तरह से चित्र बना लें। ख, सीपीयू का कार्य बताइए।
उत्तर, सीपीयू इनपुट किए गए डाटा की प्रोसेसिंग करके उसका निष्कर्ष आउटपुट डिवाइस पर देता है। ग, लैपटॉप तथा पॉम टॉप में अंतर बताइए। उत्तर, लैपटॉप। लैपटॉप कंप्यूटर वे होते हैं जिनको व्यक्ति अपनी गोद में रखकर कार्य कर सकता है। यह साइज में बहुत छोटे होते हैं। इनको व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जा सकता है। Palm top. Palm top computer laptop से छोटे होते हैं। इनको हथेली पर रखकर चलाया जा सकता है तथा व्यक्ति अपनी जेब में भी रख सकता है। यह बैटरी से चलता है। मोबाइल आधुनिक पॉम टॉप कंप्यूटर का उदाहरण है। सातवां, वर्तमान समय में कंप्यूटर का विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग का वर्णन कीजिए। उत्तर, वर्तमान समय में कंप्यूटर के उपयोग के विभिन्न क्षेत्र: वैज्ञानिक उपयोग, शिक्षा के क्षेत्र में उपयोग, रक्षा के क्षेत्र में उपयोग, वाणिज्य एवं व्यापार में उपयोग, चिकित्सा के क्षेत्र में उपयोग।
बाय बाय बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में।